हरे मटर की सबजी बनाने का बिलकुल नया तरीका नमाश्कार आमिका के कीचन में आप सभी का स्वागतな है। अगर दहाना हैं वहाईhnu छूष्ट करके। चरी भीट स्वाधिार करते होता हैं। इसे मिकसर जाल में ढला देना और यह थ्धनिया तो इसे मज़ञा की पत्ति ने आपके। तो इसे भी मैं जाल में डाल दूंगी अब मैं लूंगी ये दो हरी मिर्च तीखा आप अपने पसंद के हिसाब से एड़ सकते हैं ये छोटा सा तुकड़ा है अधरक का अब मैं डालूंगी इसमें लसन की कलिया अब सारी चीजों को मैं अच्छे से पीस लूंगी पाने विल में टांसफर कर लेती हूँ ये देखे सारी है इस्ट को मितर में मन मिताल लिया है ये जो मिक्सर में ये साइड मे रग दूंगी तो में पच्छा हुआ मसाला है में त्वरा सा पानी एड करूंगी और इसे फेकना नहीं है इसे कटूरी में आप निकालए तो इसे हम में करेंगे तो इसे बिल्कुल भी फेकना नहीं है यह देखिए जान को इस तरह से दोलके और कटोरी में पानी को निकाल के इसे किनारे रखना अब मैं इसमें मसाले एड करोंगी जो पिसा हुआ मटा रहे तो यह है यह कटोरी बेशन है और यह बारी कटा हुआ प्याज और करोंट्र सत्क आलए मिल्च है तो हरे मिर्च आप जितना थीखा कहना पसंद करते हैं तीखा अपने अपने हिसाब से एड करेंए और मैंने फिरा बहूतभी ही मालत करना आप किता है। यह बहूत ही बार्य की अश्चारइबना आप इसके भी कर सकते हैं तो इसमें पहुत जादे मसाले की जरूरत नहीं है, प्याज आप स्कीप कर सकते हैं, जलूरी नहीं है कि प्याज आप डालके ही बना बिना प्याज की लसन अद्रक और हरी मिर्च पेश्टिस में परियाप्त है, यह देखिए यह बन चुका है, अमबा चलती है पड़ाही की यहां मैंने कड़ाही रखा है, आप कोई भी घहरा बर्तन ले सकते हैं, पानी उसमें डालिया और यह ग्रेवी के कुछ हम ग्रेवी की तयारिया कर लेते हैं, तो ग्रेवी की तयारिया के लिए मैंने टमाटर और रुप्याज, एक हरी मिर्च है, अद्रक कर्टुकड़ा है तो सारी चीज़ों को मैंने डाल दिया है, अब मैं इसके उपर से जाली दार बटन रख लेना है, जानी छनी रख देना यह स्टील की छनी है, आप इसकी जगह पर कॉटन का कपड़ा भी अच्छे से सकते हैं, तो थोड़ा सा मैं तेल इसमें लगा दूंगी, क्योंकि वह मैं इसके उपर बनाने महीं है, तो सबसे पहले मैं ढग देती हूं ताकि भाब बन जाए, यह देखे भाब बन चुका है, पानी में उबाल आ रहा है, अब मैं इसमें चोटी चोटी बढ़ियां बनाती हूं, तो इसे गाह में पारी भी बोलते हैं, और इसे बढ़ी की बनती है, जी है, बहुत देश्टी सबजी बनती है, ट्राइक करिएगा, देखिएगा, और बहुत ही फटा-फट बनके तयाग हो जाती है, तो बस इस तरह से चुटी चुटी बढ़िया, आपको पूरे चनी में इस तरह से बना लेना है, ढख देना है, और 10-5 मिनिट में भाफ लेना है, यानि इस टीम से इसे पका लेना है, 10-5 मिनिट में अच्छे से पक जाता है, उसके बाद से ढख के पकाएं, उसके बाद से आप इसे निकल सेते हैं, यह मने ढख के इसे पका लिया है, यह देखिए, बिल्कुल कलर इसका चेंज हो चुका है, यह मसाले भी अपनी कणी नियुके नियुकल से पक चुका का से कचेम, थोड़ा सा पनी से पक चुका है, इसे पस रख़ूआ यूआ हो और सोड़ी, इसे में अच्छे से पीष, प्याज वगरा जो इसे में अच्छे पीस प्यार वाpowers और रहे हैं, अच्छे से पेष्टी बन का इंग के अब बढ़ एकारा में टेल डालती है만 तो तड़के में आप जीरा हींगी डालाई यहां थोके में अब श्याया है अब मसाले को सीरे इसमें डाल दीडाए हो यहां पिसक्राइब है अगर आप इसमें डाल सकते हैं यह बहुत ही तरीका है इससे फटाफट जो सब्जी आपकी बनके तयार हो जागी बिना किसी ताम जाम के मैं देखिये तो यह देखिये यह गेवी अच्छे सेुआ सब्दों जाद करते हो जैसे कि हमया टी इसलिए, मैं बहुत खंडल हुग, बहुत पीकए हो ताय है अप इसकी जगह पर कास्मीरी מrives हिए सकते है वह कले के लिए होता है तो मैं हैं कि किया लाल मिप्शकर थोड़ा सा we hertz парमिर्च को फ्रह थोड़ा से उप censorship पानी की जो पानी है आप अपने आप से कम या जादे पानी इसमें एक्वान गाना आप तो अब नहीं है उबार बहुत है जब तक ग्रेवी अच्छे से पकना जाया तो यहां देखे तेल उपर आचुका है कि जो गबी है क्षे सब्ग चुकी है अब मैं यसमे बड़िय है डाल बेती हो इसे डालने बाद जारे दर तक ग्राम हें को नहीं लखना है इंहे है STEPHANie बहुत ही मतलब इसे डाले के बाद एक दो मिनट आप इसे चला के उसके बाद से इसे उतारना बहुत जादे समय तक गैस पर दाले तो इसे डालते समय गैस की जो फ्लेम है बिल्कुल लो रख है साड़ी बड़ियों को मैंने डाल दिया है यहां देख सकते हैं अब मैं इसे चला लेती हूं अच्छे से इसमें बड़ियों मिक्स हो जाए और यह दिखिए पटाफट स्वादिश्टी सब्जी बनके तैयार हो गई है अब मैं इसमें फोड़ा सा धनिया की पत्ती है अच्छा लगता है और देखने में भी सब्जी बहुत अच्छी लगती हैं इस रसीपी को ट्राई जलूल करिएगा वीडियो पे नह है तो चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो अच्छी लेगा तो अब मैं इसे बटन में निकाल के आपको विखाते हूं तो यह देखें बन करके मैं फोल्डेर के लिए से खट दिया था अब दिखें बतर में निकाल चैनल के सब्सक्राइब कितना प्यारा कलाण आया है और कितनी टेश्टी सब्सक्राइब कर दिए बने रहने के लिए बहुत भगत धन्य बाद में पे हैं अगले वीडियो में तक लिए बादा पिक्टियो